Hello everyone, welcome to my channel. अगर आपको किसी को गिफ्ट करना हो या सरप्राइज़ देना हो तो ये मिठाई ज़रूर ट्राई कीजिए, किसी को पता ही नहीं चलेगा कि ये घर के बने हुए मिठाई हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने कढ़ाई में डेढ़ कप फुल फैट मिल्क लिया है। ये डेयरी का दूध है, आप चाहें तो गाय या भैंस दोनों में से किसी का भी दूध यूज कर सकते हैं। और गैस का फ्लेम हाई रखा है। हाई फ्लेम पे दो से तीन उबाल आने तक दूध को पका लेंगे। दूध में दो से तीन उबाल आ चुका है। अब इसमें एक कप मिल्क पाउडर ऐड कर लेते हैं। और मिल्क पाउडर ऐड करने के बाद लगातार चलाना है ताकि दूध में गुठलियाँ ना पड़े। मिल्क पाउडर डालने के बाद दूध बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाता है। आप देख सकते हैं दूध कितना गाढ़ा हो गया है। अब इसमें दो चम्मच घी डाल देंगे और घी डालने के बाद भी दूध को लगातार चलाना है। मिल्क पाउडर में चीनी की मात्रा होती है तो तले में लगने का डर होता है, इसलिए बराबर इसे चलाते रहना है। तो देखिए दूध कितना जल्दी रिड्यूस हो गया है। अब हम इसमें एक छोटा चम्मच केवड़ा जल डाल देते हैं। केवड़ा जल डालने से एकदम मार्केट के मिठाई का फ्लेवर आता है। इलायची पाउडर से वो फ्लेवर नहीं आता जो केवड़ा जल से आता है। तो अब दूध को और ज़्यादा गाढ़ा कर लेंगे। जब तक दूध गाढ़ा नहीं होगा इसमें चीनी नहीं डालना है। तो देखिए दूध गाढ़ा हो गया है। अब इसमें एक चौथाई कप चीनी डाल देंगे और चीनी डालने के बाद दूध को लगातार चलाते रहना है, क्योंकि चीनी डालने के बाद तले में लग जाएगा, इसलिए इसे बराबर गाढ़ा होने तक चलाते रहेंगे। तो देखिए दूध कितना गाढ़ा हो गया है, तला छोड़ रहा है। मावे की barfi तैयार हो गई है। इसे इतना ही गाढ़ा रखना है। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। और मैंने यहाँ पे केक टिन लिया है, आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं और उसे घी से ग्रीस कर लेंगे। आधे ही हिस्से को हम ग्रीस कर रहे हैं क्योंकि आधे ही हिस्से में barfi को जमाएंगे। तो अब हम इसमें मावे की barfi डाल देते हैं और गर्म होना चाहिए मावा, तुरंत ही इसे जमाना है। ठंडा होने पे ये अच्छी तरह से नहीं जमेगा, इसलिए गर्म ही मावे की barfi को जमाना है। तो दबाते हुए इसे अच्छे से सेट कर लेते हैं। मिल्क पाउडर से बहुत ही जल्दी मावा तैयार हो जाता है और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। तो देखिए हमने मावे की barfi को अच्छे से सेट कर लिया है और इसे 30 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। तो अब हम chocolate burfi तैयार कर लेते हैं। उसके लिए डेढ़ कप फुल फैट मिल्क लिया है और गैस का फ्लेम हाई रखेंगे। हाई फ्लेम पे ही तीन से चार उबाल आने तक दूध को पका लेते हैं। दूध में तीन से चार उबाल आ गया है। अब इसमें एक कप मिल्क पाउडर ऐड करेंगे और इसे भी लगातार चलाते रहेंगे ताकि गुठलियाँ न पड़े।
मावे की barfi में और chocolate barfi में बस थोड़ा सा अंतर होता है। तो अब हम इसमें एक चम्मच घी डाल देते हैं और घी डालने के बाद दूध को रिड्यूज कर लेंगे। तो देखिए दूध बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो गया है। तो अब हम इसमें दो चम्मच चीनी डाल देते हैं। पहले हमने चार चम्मच चीनी डाला था, लेकिन इसमें हम दो चम्मच चीनी डालेंगे क्योंकि ये chocolate barfi है तो इसमें चीनी कम डालना है। तो अच्छे से मावा भून चुका है। अब इसमें दो चम्मच कोको पाउडर डाल देते हैं। अगर आप चॉकलेट यूज कर रहे हैं तो चीनी एक चम्मच ही डालें और इसे भी दो से तीन मिनट भून लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है क्योंकि मावा ऑलरेडी अच्छे से भून चुका है, इसलिए केवल दो से तीन मिनट ही कोको पाउडर को मिक्स करना है। तो देखिए chocolate barfi भी तैयार हो गया है। अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे मावे के barfi के ऊपर भी जमा देते हैं। तो इसे भी हम अच्छे से दबाते हुए फैला लेंगे। बहुत ही अच्छा ये मिठाई बनता है, खास करके बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आता है। और अगर आप इसे किसी को गिफ्ट करते हैं तो भी वो उन्हें भी नहीं पता चलेगा कि ये घर के बने हुए मिठाई हैं। तो बहुत ही स्वादिष्ट ये मिठाई तैयार होता है। देखिए हमने इसे भी जमा लिया है। चार घंटे के लिए फ्रिज में रख देते हैं। चार घंटे हो गए हैं और बहुत ही अच्छा chocolate barfi बनके तैयार हो गया है। अब इसे हम चौकोर टुकड़ों में काट लेंगे। तो आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फेस्टिवल आने वाला है तो ये मिठाई ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप लोग को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और अगर विडियो पसंद आए तो विडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। तो दो लेयर की chocolate barfi बनके तैयार है। तो मुझे उम्मीद है आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। तो फिर मिलेंगे तब।